हेलो साथियों, कैसे हो आप सभी? एक वीडियो में एक टॉपिक खत्म वाली सीरीज में आपका स्वागत है। वीडियो नंबर 22 है। आज का टॉपिक है प्रॉफिट एंड लॉस, यानी लाभ और हानि। आजकल इस भागम भाग बड़ी दुनिया में और दिनों दिन निरंतर बढ़ती महंगाई में प्रॉफिट और लॉस एक बच्चा बच्चा जानता है कि प्रॉफिट क्या होता है, लॉस क्या होता है, है ना। लेकिन फिर भी गणित की भाषा में मैं आपको बताऊंगा, थोड़ा सा आप पाँच मिनट टाइम देंगे, पाँच सात मिनट के अंदर मैं सब क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो साथियों, प्रॉफिट लॉस के पहले क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य के बारे में हम जानेंगे। क्रय मूल्य मतलब जिसे इंग्लिश में बोलते हैं cost price. Cost price यानी कोई भी वस्तु या सेवा में जो इन्वेस्टमेंट किया जाता है पहले, वही क्रय मूल्य कहलाता है। जैसे अगर ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा तो थोड़ा आसान भाषा में बताऊं, मान लीजिए कि मैंने ये फ़ोन दो हज़ार रुपये का खरीदा और दो हज़ार रुपये में खरीद करके इसको मैं अगर पच्चीस सौ रुपये में बेच दूं तो क्रय मूल्य क्या होगा? जितने में मैंने खरीदा था, ठीक है, cost price. मैंने टू थाउजेंड में खरीदा था तो इसलिए इसका जो क्रय मूल्य होगा क्या होगा? दो हज़ार होगा। मैंने बेचा कितने में? पच्चीस सौ रुपये में बेचा, इसलिए इसका जो विक्रय मूल्य होगा या इसका selling price वो दो हज़ार पाँच सौ रुपये होगा। ये चीज़ें आपको समझना है, ठीक है। अब इसमें सवाल क्रय मूल्य विक्रय मूल्य की बात समझने के बाद में थोड़ा गणितीय भाषा में देख लो, किताब वाली भाषा क्या कहती है। यदि कोई आ, कह रहा कि कोई भी वस्तु जिस कीमत पर खरीदी जाती है या फिर कोई व्यवसाय शुरू करने के लिए जो स्टार्टिंग में पूंजी लगाई जाती है वही उसका cost price या क्रय मूल्य कहलाता है, ठीक है। विक्रय मूल्य जिसे इंग्लिश में selling price बोलते हैं, कोई वस्तु जिस मूल्य पर बेची जाती है वही उसका क्या कहलाता है? विक्रय मूल्य कहलाता है, selling price. जैसे मनोहर ने एक मोबाइल को बारह हजार चार सौ बीस रुपए में खरीदा और तीन महीने बाद उसे कितने में? दस हजार पांच सौ रुपए में बेच दिया। अब बताओ दस हजार पांच सौ में बेचा तो क्या फायदा है, क्या नुकसान हुआ? ये यहाँ पे जो लिखा गया वो थोड़ा सा गड़बड़ है, वो काफी लंबा लिख दिया गया, बाकी दस हजार पांच सौ ऐसे होगा, ठीक है। तो बताओ, सिंपल सी बात है कि भैया साहब जितने में कोई चीज खरीदा है अगर उससे ज्यादा में बिकेगा तो लाभ होगा। ये छोटा छोटा बच्चा जानता है, है ना कि नहीं जानते होंगे। देखो आगे, लाभ क्या होता है मैं अब आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करता हूं। लाभ को इंग्लिश में प्रॉफिट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रॉफिट। और हानि क्या होती है? इसको इंग्लिश में लॉस बोलते हैं। यदि किसी वस्तु का लागत मूल्य कम तथा बिक्री मूल्य ज्यादा हो तब वहां पर लाभ होता है, और यदि किसी वस्तु का लागत मूल्य ज्यादा तथा उसका बिक्री मूल्य कम हो तो उसमें हानि होती है। जैसे यहाँ पर एक बात ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। कह रहा अनुपम ने दस हजार चार सौ रुपए में एक फ्रिज खरीदा, ठीक है, खरीद कर तथा उसे छह माह बाद पंकज को ग्यारह हजार रुपए में बेच दिया, भेज नहीं दिया, बेच दिया। तो बताओ कि लाभ हुआ या हानि हुई? देखो बहुत सिंपल सा है भाई साहब, जो क्रय मूल्य है बाबू वो क्या है? cost price आपका है दस हजार चार सौ और विक्रय मूल्य या selling price जिसे एसपी बोलते हैं शॉर्टकट में, इसे सीपी बोलते हैं, ये ग्यारह हजार है। मुझे बताओ ग्यारह हजार ज्यादा है या फिर दस हजार चार सौ ज्यादा है, कौन ज्यादा है? साधारण सी बात है कि eleven thousand is greater than ten thousand four hundred, ग्यारह हजार जो है चार हजार, दस हजार चार सौ से ज्यादा है, यानी जो selling price है एसपी या विक्रय मूल्य वो ज्यादा है। खरीदा कम में था, बेच दिया ज्यादा में, मतलब प्रॉफिट हुआ, लाभ हुआ ना। अब कितने रुपए का लाभ हुआ कैसे निकालेंगे? देखो ये मत भूलना कि मैं आपको जीरो लेवल से सिखा रहा हूं, ये याद रखना, ठीक है। लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य यानी selling price minus cost price, ठीक है भैया। लाभ बराबर होता है क्या? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, यानी selling price SP minus cost price CP. भाई साहब ग्यारह हजार माइनस दस हजार चार सौ, इसमें से घटाओगे तो छह सौ रुपया क्या आएगा? प्रॉफिट आएगा। बढ़िया। देखो जब प्रॉफिट लॉस धीरे धीरे से चीजें समझ जाओगे तो आगे लाभ प्रतिशत और हानि प्रतिशत भी मैं आपको बता दूंगा। ये एक वीडियो में छोटे छोटे टॉपिक क्लियर करने का मेरा टारगेट ये है कि आपको बोरिंग ना महसूस हो। आजकल जहां दुनिया की हर चीज शॉर्ट होती जा रही है, हमारी क्लासें लॉन्ग होती हैं तो लोग उतना नहीं देख पाते, लोगों की ना अब सहन शक्ति कम हो चुकी है, मतलब उनके अंदर सब्र नहीं रहा है। वो एक घंटे क्लास में बड़े मुश्किल से टिक पाते हैं, क्योंकि जो शॉर्टकट में चटपटा सब कुछ मिल रहा है चारों तरफ, तो उसी में पढ़ना भी चाहते हैं, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। जितना ज़्यादा इस पर बहस करें कोई मतलब नहीं है। चलो, अमित ने एक मोटरसाइकिल को पचास हजार रुपए में खरीदा। खरीदा मतलब भाई साहब cost price, ठीक है। कितने में खरीदा? पचास हजार रुपए में, और पंद्रह हजार रुपए लगाकर मरम्मत कराया। तो बताओ ये पंद्रह हजार क्या है? फिर बेचा कितने में? सत्तर हजार में बेच दिया। क्या कर दिया? बेच दिया। बताओ लाभ हुआ या हानि हुई? ध्यान से समझना। selling price कितना है? सत्तर हजार रुपया। cost price कितना है? पचास हजार। भाई साहब ये पंद्रह हजार क्या है? ये भी cost price है। इसने जो पंद्रह हजार है इसी मोटरसाइकिल में तो लगाया ना, मान लो आज खरीदा, दस दिन बाद पंद्रह हजार और लगाया, मतलब वो cost price में ही तो गया ना। तो इनको दोनों के आप जोड़ोगे पैंसठ हजार होगा, फिर उसे बेचा सत्तर हज़ार में तो कितने रुपए का हानि या लाभ हुआ? देखो कितना आसान है ना, बहुत आसान है ना है ना? लाभ कितने का हुआ? भाई साहब सत्तर हज़ार में बेचा है, पैंसठ हज़ार टोटल लगा था इसका बनवाई उनवाई मिला के। तो पाँच हज़ार रुपए का क्या हुआ? लाभ हुआ, यानी प्रॉफिट हुआ। समझ गए ना? तो ये होता है प्रॉफिट एंड लॉस बिल्कुल ज़ीरो से। और इसके बारे में आपके क्या विचार हैं मुझे ज़रूर बताना। ऐसे छात्र जो सीरियसली गणित सीखना चाहते हैं, प्यारे बच्चों, आज अभी एक दिन पीछे हो चुका है, बाकी 25 तारीख से एक आपका न्यू बैच आ रहा है PVR study एप्लीकेशन के अंदर अवसर बैच। अगर आप पढ़ाई को लेकर सीरियस हैं, थोड़ा सा भी सीरियस हैं, आपको टाइम की परवाह है, तो आप इस बैच को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। गणित सिखाने की इसमें पूरी सौ परसेंट गारंटी होती है, बशर्ते आपको पढ़ना होगा, ठीक है। व्हाट्सएप पर इसका स्क्रीनशॉट लेके इसी पर भेज देना और डायरेक्ट हमारे संपर्क में रहकर आप पढ़ेंगे, और कोई डाउट होता है तो डायरेक्ट हमसे व्हाट्सएप पर पूछेंगे पर्सनली और आगे बढ़ें, ठीक है। बाकी यूट्यूब पर ऐसे पढ़ना है तो सुबह पाँच बजे से Basic maths का ये सीरीज आती है, बाकी रात नौ बजे से बहुत सारी फ्री क्लासें भी होती हैं, आप सब्सक्राइब करके रखेंगे तो फ्री भी देखेंगे, लेकिन भाई साहब फ्री और इसमें बहुत अंतर है, अगर आप बेहतर चाहते हैं तो कर लें, बाकी नॉर्मली एवरेज तो मैं यहाँ दे ही रहा हूँ।